आज की अगर रियल एस्टेट मार्केट देखेंगे तो फ्रेंकली स्पीकिंग जितने भी डेवलपर आ रहे हैं दे आर टेलिंग कि हमारा ये प्रोजेक्ट luxury है, हमारा ये प्रोजेक्ट अल्ट्रा luxury है। बट द कॉन्सेप्ट इज़ कि हर डेवलपर जो luxury बोल रहा है वाकई वो luxury है। luxury में एक्चुअल चीज़ें क्या क्या डिफाइन होती हैं, luxury का कोई एग्जाम्पल नहीं होता, कोई डेफिनेशन नहीं होता। बट द थिंग इज़ कि आज की डेट में जितने भी डेवलपर ये Pre-Launch के स्टेज में आ रहे हैं, चाहे हम प्रेस्टीज ग्रुप की बात कर लें, एस ग्रुप की बात कर लें, ATS Homekraft की बात कर लें, कुछ अदर्स भी डेवलपर्स हैं जो ऑलरेडी नोएडा मार्केट में आ रहे हैं as a Pre-Launch. सो इसमें से बेस्ट property कैसे चूज़ करें कि कौन सी property वाकई luxury को डिफाइन करती है, पहला क्वेश्चन ये है। दूसरा, आज का ये जो ब्लॉग है बेसिकली वो इम्पोर्टेंट होगा इन्हीं तीन डेवलपर्स के प्रोजेक्ट की कैटेगरी के लिए कि ये जो तीन प्रोजेक्ट्स जो Pre-Launch में आ रहे हैं, जिसमें Prestige group, NH24 Siddharth भी आ रहे हैं, second one Ace group sector 12 Noida extension, and third ATS Homekraft sector 105 Dwarka expressway. ये तीनों ही प्रोजेक्ट से बेसिकली एज ए Pre-Launch में काम कर रहा हूँ। सो एक आइडिया के लिए कि कुछ पैरामीटर्स मैंने सेट किए हुए हैं तीनों प्रोजेक्ट से रिलेटेड कि किस पैरामीटर्स में कौन सी property बेस्ट बैठती है। एक अकॉर्डिंगली यू कैन डिसाइड कि इन तीनों ही प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट्स में से फाइनेस्ट property आपको कौन दिखती है एज ए प्रायोरिटी, आप उसमें अकॉर्डिंग डिसाइड कर सकते हो कि किस property में जाना चाहिए। सजेशंस कुछ मैं भी आपको दे सकता हूँ जिसके पैरामीटर्स पे आप सेट कर सकते हो which is going to be the finest property in all these developers जो मैं आपको बता रहा हूँ। सो एक बार इस ऑप्शंस को हम एक्सप्लोर करते हैं। Hi, I am Shashi Raj Singh. आज के इस ब्लॉग में जो ये तीन प्रोजेक्ट्स बेसिकली लॉन्च है उसका मैं आपको बेसिक्स क्लियर कर देता हूँ। ये बेसिकली जो सर्टेन पैरामीटर्स हैं accordingly at the end you can decide कि आपकी प्रायोरिटी में कौन सी पैरामीटर सेट सेट्स हो, सेट होती है। सो, इन तीनों ऑप्शंस के तीनों properties के बेसिकली जो एक बेसिक पैरामीटर्स होते हैं, एक छोटा सा एनालिसिस आप उसको देख लें, एक आपको बेसिक्स क्लियर हो जाएगा। बाकी जब आप मुझे कॉल के थ्रू कनेक्ट कर देंगे, I can I will clear all the queries जो आपके माइंड में चल रही हो रिलेटेड टू luxury रेजिडेंस, क्योंकि एक इंडिविजुअल हमेशा चाहता है कि उसको एक बेस्ट property मिले उस पूरे ही लोकेलिटी में। अगर वो न्यू इन्वेस्टमेंट कर रहा होता हो तो एक investor को चाहिए कि वो एक ऐसी property चूज़ करे ताकि कल को उसको सेल करने में कोई इशू क्रिएट ना हो। सो एक बार इस बेसिक जो आइडियाज़ है एक बार उसको हम पहले क्लियर करते हैं। सो ये आप देखिए, ये बेसिकली जो प्रोजेक्ट्स है, तीनों प्रोजेक्ट्स हैं, Prestige, ATS Homekraft और एस ग्रुप, ये तीनों की जो लोकेशन आती है वो डिफरेंट डिफरेंट आती है। सो कुछ पैरामीटर्स हैं, इस पैरामीटर्स में मैंने मेन बेस जो लिया है वो आपके लैंड एरिया का लिया हुआ है। इसके बाद number of units developer, number of units कौन कितनी बना रहा है। इसके अलावा डेंसिटी बहुत मैटर करती है एक luxury को डिसाइड, जस्टिफाई करने के लिए कि कौन सी property कितनी ज़्यादा luxury है। It totally depends on density. जितनी डेंसिटी कम होगी उतना ही property एक luxury रेजिडेंस में माना जाता है। इसके अलावा स्पेसिफिकेशन बहुत मैटर करता है, आपकी एंट्रेंस लॉबी कितनी बेटर है, आपके फ्लैट का स्पेसिफिकेशन कैसा है, आपने मार्बल यूज़ किया है, टाइल्स यूज़ किया है। इसके अलावा आपका फ्लैट्स के अंदर आपने जो किचन है वो किसी कंपनीज का दिया है नहीं दिया है, ये बहुत सारी चीज़ें मैटर करती है। So flat specification is also part जहाँ आप कंपेयर कर सकते हो कि luxury कौन सा आपको जस्टिफाई करता है। अलॉन्ग विद that अगर हम बात करेंगे तो क्लब हाउस बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि आज की जो जेंट्री है वो बेसिकली सीधा सीधा जाती है कि जितना लग्जूरियस क्लब हाउस आपको विद इन सोसाइटी मिलती है उतने ही वो प्रीमियम सेगमेंट की property की कैटेगरी में वो डेवलप वो property आ जाता है। इसके अलावा एट लास्ट I tell की जो एक डिलीवरी होती है डेवलपर की, लास्ट इनके पाँच साल आठ साल दस साल के एक एक्सपीरियंस देखा जाता है। इसके अलावा पोजीशन के बाद इनकी मेंटेनेंस भी बहुत ही मैटर करती है, क्योंकि एक ये नहीं होता कि प्रोजेक्ट आपने स्टार्ट कर दिया, आपने डिलीवर कर दिया, बट डिलीवरी के बाद उसकी मेंटेनेंस सही ना हो तो भी उसकी भी एक निगेटिव निगेटिव जो फीडबैक मार्केट में आता है वो सेंटिमेंट्स ख़राब करता है कि luxury के नाम पर भी इन्होंने ऐसा कुछ भी नहीं किया just because of maintenance. So एक टेंटेटिव आपको एक आइडियाज़ हो गए हो गए होंगे। एक बार आप इसको स्टॉप करके रीड भी कर सकते हैं, एक छोटी सी एनालिसिस है, इसकी डेप्थ एनालिसिस बहुत जल्द मैं आपके साथ शेयर करूंगा, ताकि एक आपको भी आइडिया हो कि आप जिस property जिस लोकेशन में आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो वो ऑप्शंस वाकई में luxury है, नॉर्मल सेगमेंट है, या आपको ऐसा लगता है कि आपने उस पूरे बेल्ट में चार पांच प्रोजेक्ट्स देखे उनसे सबसे बेस्ट है। आप डिसाइड कर सकते हो कि किस में जाना चाहिए। So as of now I am working with all these three properties as a pre launch. So जैसे जैसे डेवलपर्स के रेरा आते जाएंगे आपको बताता जाऊंगा। अभी के रेट में देखेंगे तो ATS Homekraft का रेरा आ चुका है, ACE का भी रेरा ऑलमोस्ट आने वाला है, प्रेस्टीज का भी जो रेरा एक्सपेक्टेड है कि शायद वो अक्टूबर तक में आ जाए। तो जैसे ही कोई भी ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन डेवलपर के साइड से आती है ऑब्वियसली आपको मैं चैनल के थ्रू बता दूंगा। इसके अलावा जब आप मुझे कनेक्ट करेंगे सो उस पर्टिकुलर property से रिलेटेड जो जो ऑप्शंस आज की रेट में अवेलेबल होंगे, लाइक जो जो अपडेट्स आज की रेट में अवेलेबल होंगी वो ज़रूर आपके साथ में शेयर करूंगा। एक बार आप मुझे मीटिंग का टाइम भी दे सकते हैं, मैं सारे ऑप्शन सजेस्ट करूंगा आपको किस में जाना चाहिए, बेस्ट आर ओ आई आपको किस में मिल सकती है, चाहे वो रेजिडेंशियल हो चाहे वो कमर्शियल हो, आने वाले तीन से चार सालों के लॉक इन में कौन सी लोकेशन बेस्ट है as investment. So multiple analysis already हमने किया हुआ है, क्योंकि ऑलरेडी एक लंबा टाइम हो गया नोएडा मार्केट में काम करते हुए। So we can suggest you कि कौन सी ऑप्शंस को किस लोकेशन में बेस्ट है, जहाँ पर अगले दो से तीन साल, तीन से चार साल के अंदर मैक्सिमम Return आप निकाल सकते हो। So I think it's enough for the day. See you next blog. Thanks for watching.